गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छी चल रही है, दौड़ दौड़ के चल रही है, ज़बरदस्त आप काम कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है। लेकिन इसी के साथ अब हम देखते हैं इनको, ये कौन है आप बता सकते हैं? ये जो है, ये जो आपके सामने खड़े हैं, ये हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद यूनुस। तो इनको जो था 2006 में नोबेल प्राइज़ मिला था, है ना, नोबेल प्राइज़ मिला था। और इनको क्या कहा जाता है? Banker to the poor, है ना, गरीब लोगों का बैंकर कहा जाता है। लेकिन मंडे को जो है इनको कन्विक्ट कर दिया गया, कन्विक्ट कर दिया गया और छः महीने की सज़ा दे दी गई जेल में। और किसके अंतर्गत? बांग्लादेश के लेबर लॉज के कानूनों के अंतर्गत। तो ऐसा हुआ क्यों? अगर हम सोचें तो इनका जो रिलेशनशिप है पीएम शेख हसीना के साथ वो ठीक नहीं है, इसकी वजह से ये तो इनको जेल में भेज दिया गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट। तो देखो भाई, नोबेल प्राइज़ जो विनर है मोहम्मद यूनुस जो है, मंडे को जनवरी एक में इनको छः महीने की जेल दे दी गई किस बांग्लादेश के कोर्ट के द्वारा, क्योंकि इन्होंने कहा गया कि भाई आपने जो देश के लेबर लॉज हैं वो आपने तोड़े हैं। तो जो इनकी कितनी उम्र हो चुकी है? उनकी 83 साल के हो चुके हैं। और इनका खास बात ये था, इन्होंने एक माइक्रो फाइनेंस लोन्स का कॉन्सेप्ट जो था, सिस्टम जो था, है ना, वो इन्होंने जनरेट किया था कि आप छोटे-छोटे लोन्स आप दे सकते हो ताकि जो गरीब लोग हैं वो <clears throat> आगे बढ़ सकें, वो आगे अपनी कमाई कर सके, धंधा कर सकें। लेकिन यूनुस ने अपनी जजमेंट को लेके क्या कहा? यूनुस ने अपनी जजमेंट को लेके कहा कि भाई देखो, contrary to all legal precedent and logic, मतलब कि भाई देखो जो नॉर्मली अभी तक लीगल प्रीसीडेंट मतलब कि अभी तक जितने भी कानून ऐसे इस तरह के कानून कोर्ट के सामने आए हैं और उसमें जो भी प्रेसिडेंट दिया गया है, जो भी जजमेंट दी गई है, उसके बिल्कुल विरुद्ध है। कॉन्ट्ररी का मतलब होता है विरुद्ध, ठीक है। तो जो प्रोफेसर हैं उन्होंने अपना, देखो उनका चक्कर क्या है ना, उनका दिक्कत ये है कि उनकी बांग्लादेश प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना के साथ ज़्यादा अच्छा रिलेशनशिप नहीं है, है ना। और इन्होंने एक बार ये भी कहा था कि ये जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो गरीबों का खून चूस रहे हैं, sucking blood from the poor. तो इसकी वजह से जो था इनको अब जेल में जाना पड़ा। तो इनके ऊपर बहुत सारे चार्जेस लगा दिए हैं, करप्शन के चार्जेस लगा दिए हैं, फंड एम्बेजलमेंट, एम्बेजलमेंट का मतलब है कि भाई फंड्स को इधर से उधर करना है, करते रहते हैं। तो ये सारे चार्जेस इनके ऊपर लगा दिए गए हैं। तो देखो अब कौन है मोहम्मद यूनुस, अगर हम जानने की कोशिश करें तो 1940 में चित्तागोंग में, है ना, यूनुस को अपनी पीएचडी मिली थी इकोनॉमिक्स में, खासकर मतलब आपका वेंडरबिल्ट यूनिवर्सिटी है टेनेसी यूएसए में, वहाँ पे 1969 में। फिर उसके बाद वो असिस्टेंट प्रोफेसर बन गए थे, खासकर मिडिल टेनेसी स्टेट यूनिवर्सिटी में। और उन्नीस सौ बहत्तर के बाद वो बांग्लादेश वापस आ गए, वहाँ अमेरिका में काम वाम करके वो वापस आ गए बांग्लादेश में। वहाँ पे इन्होंने as a head economic department का जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, एच ओ डी ज्वाइन कर लिया चित्तागोंग यूनिवर्सिटी में। तो बांग्लादेश में दिक्कत क्या थी तब, अगर आप देखोगे बांग्लादेश जो है अपनी इकनॉमी को स्टेबल करने की कोशिश कर रहा था, स्टेबल नहीं हो पा रही थी, है ना। गरीबी से वो लड़ रहा था, जब से वो आज़ाद हुआ था तब से वो गरीबी से लड़ रहा था।
तो यूनुस का एक बहुत ही यूनिक आइडिया आया जिसमें, जिसकी वजह से वहाँ पे जितने भी इम्पोवरिश थे, है ना, उनको गरीबी रेखा से ऊपर आने में मदद मिली। इन्होंने क्या करा कि इन्होंने कहा कि भाई देखो आप छोटे छोटे लोन्स जो है ना एंटरप्रेन्योर्स को देने शुरू कर दो, जो कि नॉर्मली जो है ऐसे लोग को, को भी देना शुरू कर दो जो नॉर्मली आपका बैंक लोन के लिए क्वालिफाई नहीं करते हैं, और ऐसी टर्म्स रखो जो कि उनको सूट कर रही हो, मतलब एक टेलर्ड अप्रोच हो कि ऐसा ना हो कि भाई आप जो है आप हैवी हैवी इंटरेस्ट रख दो, ऐसा नहीं। जैसे भारत में भी जनधन योजना ऐसी जो आई हैं चीज़ें, ये भी इसी कॉन्सेप्ट पे आप सोचोगे कि बिल्डअप हुई हैं। तो ऐसे जो लोकल एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया था, जो प्रोफेसर यूनुस हैं इतने कॉन्फिडेंट हो गए कि इन्होंने एक अपना एक मॉडल ही बना दिया कि भाई अब तो हम जो है पूरे देश में इसको लागू कर सकते हैं। और सात साल के अंदर आप देखोगे इन्होंने बहुत ही अच्छा एक इनिशिएटिव लिया, और वो था क्या, ग्रामीण बैंक। ग्रामीण बैंक 1983 में ये लेकर आए, है ना। अब ग्रामीण बैंक जो है ये बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट ये लेकर आए। इन्होंने क्या करा, ग्रामीण बैंक ने बहुत ही मदद करी, जिसमें इन्होंने मिलियंस ऑफ लोगों को, 10 लाख से भी ऊपर लोगों को लगभग आपने गरीबी से इन्होंने हटा दिया। इसने अपने कोलेक्ट्रल फ्री लोन्स दिए। कोलेक्ट्रल फ्री लोन्स का मतलब होता है ऐसे लोन कर जिसमें आपको कोई कोलेक्ट्रल रखने की ज़रूरत नहीं होती। कोलेक्ट्रल मतलब कि भाई आप गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं होती, आप अलग से नहीं, आप बस लोन ले जाओ, आपको कुछ गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो चौंतीस बिलियन डॉलर का आपका नौ मिलियन लोगों में से, है ना, मतलब कितने लोन डिस्पर्स हो चुका है, है ना, नौ मिलियन लोगों को लगभग लोन डिस्पर्स हो चुका है। तो आप देखेंगे और इसकी रिकवरी रेट आप देखोगे तो 97.22% है। तो ऐसा नहीं है आप कहते हो कि नहीं सर कोलेक्टर नहीं दिया, तो जो नॉर्मली लोग कहते हैं ना भाई कोलेक्टर नहीं रखेंगे तो वापस नहीं करेंगे, अरे भाई ऐसा नहीं है। देखो 97.22% ने ये लोन वापस करा था। तो भाई जब आप, आप इसको ऐसे समझो कि भाई जब, जब ये ग्रामीण बैंक का जो कॉन्सेप्ट है वो जब ग्रैंड सक्सेस में बदल गया पूरी तरह से, जब वो सक्सेस हो गई है ना, तो इस तरह के मॉडल्स जो हैं वो सौ तरह के देशों में भी लागू हुए। तो 2006 में जाके यूनुस और ग्रामीण बैंक जॉइंट जॉइंटली को दोनों को मिल के जो है नोबेल प्राइज़ किस में मिला, पीस में, शांति के लिए नोबेल प्राइज़ मिला मोहम्मद यूनुस को, कि भाई उन्होंने जो है इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट कराने की पूरी अच्छे से कोशिश करी है, और वो खासकर बिलो से, तो इनको कहने लगे Banker to the Poor. तो ये बहुत ही अच्छी बात है, इनको नोबेल प्राइज़ मिला 2006 में। लेकिन अब हुआ क्या, हुआ ये कि भाई जैसे ही उनको नोबेल प्राइज़ मिला, यूनुस जो है <clears throat> एक अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाने के बारे में सोचने लगे कि चलो ठीक है यार मैं अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाता हूँ, है ना। अब ज-, आ, जैसे ही इन्होंने ये सोचा कि भाई पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे तो भाई शेख हसीना तो बिल्कुल नाराज़ हो गई। शेख हसीना क्योंकि उस वक्त वो जेल में थी, है ना, और एक्सटॉर्शन के चार्जेस लगे हुए थे, है ना। तो भाई उस अब जैसे ही आप पॉलिटिक्स में घुसोगे तो भाई सामने वाला भी आपको नहीं छोड़ेगा। तो यूनुस ने अपने अपने इन प्लान्स को तो भाई अबेंडन कर दिया कि चलो ठीक है भाई मैं कोई पॉलिटिकल वॉलिटिकल पार्टी नहीं बनाने वाला हूँ, क्योंकि उनके पास कोई पॉलिटिकल मूवमेंट के लिए ज़्यादा कोई सपोर्ट है नहीं। लेकिन जैसे ही हसीना जो है 2009 में छूट के बाहर आई, है ना, उनकी सरकार ने लो जी बिल्कुल ठान रखी थी और इन्होंने यूनुस की पूरी एक्टिविटीज़ के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन शुरू करा दी, है ना। और प्रधानमंत्री ने जो शेख हसीना है उन्होंने कहा कि भाई देखो आप क्या कर रहे हो, आप ज़बरदस्ती लोग गरीब गांव की महिलाओं से लोन की रिकवरी कर रहे हो। तो ये इन्होंने चार्जेस इसके ऊपर लगा दिए कि आप ज़बरदस्ती इनसे ले रहे हो, है ना। अब हुआ क्या है कि इनको जेल अब क्यों भेजा गया, अगर हम ये देखें जो कोर्ट है ढाका की, जो कोर्ट है थर्ड कोर्ट ऑफ ढाका जो है, मंडे को इन्होंने पाया कि भाई यूनुस की कंपनी ग्रामीण टेलीकॉम जो है, है ना, जिसने इसको एक, एक तरह से आप समझो कि नॉन प्रॉफिट एनजीओ की तरह एक तरह से मतलब इन्होंने एस्टेब्लिश करी थी, इसमें पाया गया कि इन्होंने अपने लेबर लॉज जो हैं वो तोड़े हैं, अभी मैंने बताया भी था। तो जजमेंट के अनुसार 67 जो कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं, है ना, उनको परमानेंट करना था, लेकिन उनको परमानेंट नहीं किया गया, है ना। और दूसरा इन्होंने जज ने ये भी पाया कि भाई जो एम्प्लॉय की जो पार्टिसिपेशन और जो वेलफेयर फंड है वो नहीं बनाए गए। जब भी आप कोई एम्प्लॉय आता है, जब भी कोई कंपनी ज्वाइन करता है ना, तो उनके लिए एक पार्टिसिपेशन और वेलफेयर फंड बनाना होता है, जो कि इन्होंने नहीं बनाया कि भाई उनको कोई ज़रूरत हो, कुछ ऐसा हो, तो उनके पास कम से कम वेलफेयर के लिए फंड्स हों, उनकी उनकी सहायता के लिए कोई फंड्स अवेलेबल हों। तो कंपनी के हिसाब से, कंपनी की पॉलिसी के हिसाब से कम से कम कंपनी का पाँच परसेंट डिविडेंड जो है वो ऐसे ही स्टाफ में डिस्ट्रीब्यूट होना होता था कि भी जो भी पाँच परसेंट उनके पास प्रॉफिट आया, डिविडेंड आया है, वो हम इसमें बांट देंगे। लेकिन इन्होंने ऐसा भी नहीं करा, बिल्कुल नहीं किया इन्होंने ऐसा। तो कोर्ट ने यूनुस को कन्विक्ट कर दिया, क्योंकि आप जो हो ग्रामीण टेलीकॉम के चेयरमैन हो भाई, और साथ में आपके तीन कंपनी के डायरेक्टर्स भी आएंगे साथ में जेल में, चलो जाओ छः महीने की जेल में जाओ। तो ग्रामीण टेलीकॉम का सारी बात यह है, देखो ग्रामीण टेलीकॉम भी जो है चौंतीस परसेंट बांग्लादेश का सबसे बड़ा mobile phone company Grameen phone को ओन करती है, मतलब चौंतीस परसेंट ऑनरशिप ओन करती है ये, है ना। और ये ग्रामीण फ़ोन जो है, ग्रामीण फ़ोन क्या है, ग्रामीण फ़ोन एक नॉर्वे की टेलीकॉम जॉइंट टेलीनॉर की कंपनी है, मतलब एक है ये नॉर्वे की, नॉर्वे टेलीकॉम जॉइंट टेलीनॉर की कंपनी है, और ये ग्रामीण फ़ोन इसको, इसकी एक ब्रांच है, आप ब्रांच समझ लो, आप समझे भाई। <clears throat> बांग नॉर्वे की टेलीकॉम कंपनी का नाम है टेलीनॉर, ठीक है, टेलीनॉर। टेलीनॉर की एक सब्सिडरी है, जैसे बहुत सारी सब्सिडरी खोल देते हैं ना, तो टेलीनॉर एक सबसे बड़ी सबसे बड़ी कंपनी है टेलीनॉर। टेलीनॉर के नीचे इसकी एक सब्सिडी है जिसको इन्होंने नाम दे रखा है ग्रामीण फ़ोन, और ग्रामीण फ़ोन जो है उसके चौंतीस परसेंट शेयर खरीद रखे हैं किसने? डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की कंपनी ने, जिसका नाम है ग्रामीण टेलीकॉम। ठीक है, ग्रामीण टेलीकॉम जीटी। आया समझ? तो मतलब कितनी लंबी चेन बनी हुई है कि भाई टेलीनॉर कंपनी नॉर्वे की है, उसने अपनी सब्सिडरी खोल रखी है ग्रामीण फ़ोन नाम से, और ग्रामीण फ़ोन में से ग्रामीण टेलीकॉम जो इनकी कंपनी है, इन्होंने चौंतीस परसेंट शेयर इसके खरीद रखे हैं। बाकी केसेस क्या हैं, बाकी केसेस जानने की कोशिश करें तो फिर देखो <clears throat> Mohammad Yunus को डेढ़ सौ से ज़्यादा केसेस में फंस, वो फंसा रखा है। 2015 में अगर आप बात करोगे इसको, मतलब बांग्लादेश की रेवेन्यू अथॉरिटीज़ ने भी समन किया था कि भाई आपने जो है अभी तक लगभग एक मिलियन डॉलर, डेढ़ मिलियन डॉलर जो है आपने टैक्स में नहीं भुगतान करे हैं, क्यों नहीं करे हैं बताओ आप ज़रा। फिर दो साल, उससे भी दो साल पहले, उससे भी दो साल पहले अगर आप कहोगे तो उनको दोबारा से एक ट्रायल पे ला दिया गया था कि भाई आपने पैसे लिए हैं, पैसे किससे लिए हैं, आपने सरकार के बिना परमिशन के आपने किसी से पैसे ले लिए, है ना, साथ में आपने नोबेल प्राइज़ का अवार्ड भी आपने ले लिया और रॉयल्टीज़ भी ले ली उसी किताब से, है ना, और उसमें आपने सरकार की परमिशन नहीं ली। ये मतलब बड़ी अजीब सी बात है। तो 2011 में यूनुस को हटा दिया गया as a MD of Grameen bank, है ना। क्यों हटा दिया गया कि भाई आपने जो है ना गवर्नमेंट की रिटायरमेंट रेगुलेशंस को हैम्पर किया है। तो भाई देखो इतने सारे यूनुस के ऊपर जो है केसेस लगते गए लगते गए लगते गए, है ना, और इसकी वजह से जो है पूरी ग्लोबल लेवल पे कंसर्न आ रहा था कि भाई अब तो इसको फंसा के ही रहेंगे। और अभी आप देखोगे, ध्यान दोगे, आपको पता होगा कि अगस्त में 160 इंटरनेशनल फिगर्स, जिसमें former US president Barack Obama हैं या फिर ex United Nation secretary general Ban Ki moon है, इन्होंने एक जॉइंट लेटर भी इशू किया था कि जिसमें इन्होंने बार बार ये कॉन्टीन्यूस जुडिशियल हैरेसमेंट चल रहा है यूनुस का, कि भाई जुडिशरी जो है पीछे हाथ धो के लगी हुई है, है ना, इसके खिलाफ इन्होंने एक लेटर सबमिट भी किया था, है ना। तो आप बड़ी मतलब विडम्बना है कि कैसे देश कैसे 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 चीज़ें होती हैं ना, कानून में कैसे कैसे फंसा देते हैं। तो ये बिल्कुल आपके सामने जीता जागता एक एग्जाम्पल है। देखो आप कोई भी बड़ी कंपनी लाओगे ना, बड़ी कंपनीज में कुछ ना कुछ आपकी कमियां आ जाती हैं। कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट रखोगे उसमें कुछ ना कुछ ऐसी कमियां आएंगी। <clears throat> अभी हो सकता है, देखिए कोर्ट कोर्ट ने जो भी जजमेंट दिया है उनको तो सब मानेंगे ही मानेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं इंटेंशन भी मैटर करती है कि ऐसा उनके साथ तभी क्यों हो रहा है जब ऐसा उन्होंने पॉलिटिक्स में घुसने की कोशिश करी। तो ये भी देखने वाली बात है, बिल्कुल हमें समझने की ज़रूरत है इन चीज़ों को। तो भी यूनुस के ऊपर जो है केसेस भरते गए भरते गए भरते गए, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है अब जो है सबका ध्यान इसके ऊपर जा ही चुका है। तो इसमें आप देखोगे कि भाई जितने भी सिग्नेटरीज हैं, सौ से ज़्यादा जो हैं उसके नोबल लॉरिएट्स के फेलोज़ हैं, है ना, और उनको डर लग रहा है कि भाई उसकी सेफ्टी और फ्रीडम के बारे में। और अभी जो आपने इससे पहले वीडियो देखी थी दोस्तों, वो जो थी वो बराक ओबामा ने उनको मेडल, फ्रीडम ऑफ मेडल दिया था, है ना, मतलब मेडल ऑफ फ्रीडम दिया था, सॉरी। तो सोचिए एक तरफ उनको वो मेडल दिया गया था वहाँ पे और दूसरी तरफ उनका आज़ादी को ही खतरा हो चुका है। और हसीना ने, ऑब्वियसली बात है, शेख हसीना ने इस ऑनगोइंग लीगल प्रोसीडिंग्स का welcome किया और उन्होंने कहा कि ठीक है भाई, चलो अच्छा है, इन्होंने कुछ ऐसा करा है तो इनको उसी हिसाब से फिर सज़ा भी होनी चाहिए। तो दोनों तरफ की बात है। तो ये बहुत ही अच्छा टॉपिक था, हमने देखा जाना बहुत सारी चीज़ें। तो हम दोबारा से मिलते हैं दोस्तों, ठीक, टाटा, बाय बाय।